Welcome dear friends, उम्मीद करता हूँ आप सभी खैरियत से होंगे। दोस्तों आज इस वीडियो में हम दो इंपॉर्टेंट बुक्स लेके आए हैं English Grammar रिलेटेड। ये दोनों जो English Grammar है बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक। आप अगर आप ग्रामर सीखना चाहते हो तो आपके पास बुक नहीं है तो आज इस वीडियो में आपको दो बुक्स रिकमेंड करूंगा जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक्स रहेंगे। आप चाहे competitive exams की प्रिपरेशन करते हो या फिर आप जनरली जो है ग्रामर सीखना चाहते हो। तो इस वीडियो में हमारे पास दो बुक्स हैं। एक तो है Raymond Murphy वालों की तरफ से English Grammar है, बहुत ही कमाल की बुक है। और दूसरी तरीके से ये जो है अरिहंत वालों की तरफ से आती है, S C Gupta English Grammar है। पर्टिकुलरली ये जो बुक है competitive exams के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो एक एक करके देखते हैं कि कौन सा जो ग्रामर, ग्रामर है आपको लाना चाहिए। तो सबसे पहले इसको साइड करते हुए इस, जो Raymond Murphy वालों की तरफ से आती है इनको देखते हैं। सबसे पहले इसकी प्राइस की बात करेंगे। जो, जो दोस्तों इसका प्राइस है ये आपको मार्केट में 300, इसके बहुत सारे एडिशंस है, बहुत सारे टाइप्स इसके ग्रामर के आ चुके हैं। तो 300 रुपये के आसपास ये जो बेसिक में आपको मिलेगा 300 से 400 रुपये के बीच में। तो क्योंकि ये पुराना एडिशन है, ये सेकंड एडिशन है, तो इसके जो है बहुत सारे एडिशन आ चुके हैं। आप लेटेस्ट जो एडिशन है इसका देख लेना। तो सबसे पहले ये जो आप देख सकते हो ये यूनिट्स हैं, इस तरीके से किस तरीके से इन्होंने दिया है, am is and are, am is and are, I am doing, ये सारे के सारे चीज़ें इन्होंने आगे एक्सप्लेन कर रखे हैं कि कौन कौन चीज़ें जो है वो जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट रहते हैं English Grammar में, वो चीज़ें आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ टेंसेस भी उन्होंने दे रखे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो ये चीज़ें लेटेस्ट एडिशन होगा, वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी जो कि न्यू चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब कुछ चीज़ें देखेंगे, यहाँ पर ये रहे दोस्तों, ये रहा एम is and are. सबसे आप एम is and are किस तरीके से इस्तेमाल होता है, सबसे बेहतर जो मुझे लगा वो है कि इन्होंने जो एनिमेटेड पिक्चर दे रखे हैं इन्होंने, तो ये मुझे कमाल के लगे Raymond Murphy वालों की जो ये क्रिएशन है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप देख सकते हो पॉजिटिव कहाँ कहाँ यूज़ होता है, उसके बाद नेगेटिव इन्होंने सिखाया है, और यहाँ पर आप देख सकते हो इन्होंने सिखाया है किस तरीके से यूज़ होता है एम is and are, कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है। उसके बाद कुछ एनिमेशन दे रखे और उसके बाद हर जो यूनिट है, हर जो टॉपिक है, उसके बाद उन्होंने कुछ एक्सरसाइज दे रखे हैं। दोस्तों ये जो एक्सरसाइज है ना बहुत ही कमाल के एक्सरसाइज इन्होंने दे रखे हैं। तो जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ोगे उसके बाद ये एक्सरसाइज आपको जो है उस टॉपिक पे बहुत ही ज़्यादा होल्ड करेगा, आपको पूरा का पूरा समझ आएगा टॉपिक। ये मुझे अच्छा लगा। थोड़ा सा आगे चलते हैं, ये आप देख सकते हो। उसके बाद है am is and are question है, सेम है। उसके बाद इन्होंने कुछ एनिमेटेड पिक्चर्स दे रखे हैं जो कि जिसकी वजह से आपको जो है बहुत ही ज़्यादा समझ आएगा। आगे चलते हैं, उसके बाद है डूइंग कहाँ से यूज़ होता है, ये प्रेजेंट, प्रेजेंट कंटिन्यूअस है, तो ये आप देख सकते हो किस तरीके से कहाँ कहाँ यूज़ होता है। थोड़ा सा आगे चलते हैं, देखते हैं कहाँ कहाँ क्या क्या यूज़ होता है।
ये रहा I have done, कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है, किस तरीके से इस्तेमाल होता है। यहाँ पर उन्होंने बहुत सारे जो है पिक्चर्स भी पिक्चर्स भी दे रखे हैं और साथ में जो है सिखाया आप यहाँ पर कि आई वी यू दे का इसके साथ कौन सा जो इस्तेमाल होता है वर्किंग, यहाँ पर हैव हैव नॉट यूज़ होता है तो कहाँ पर हैज़ होता है, ये एक चार्ट यहाँ पर बना के दे रखा है और साथ में एक्सरसाइज भी और साथ में जो है आपके लिए एक्सरसाइज भी दे रखे हैं यहाँ पर। तो ये जो चीज़ें हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही अट्रैक्टिव लगेंगे आपके Raymond Murphy वालों की तरफ से ये जो ग्रामर है। आप थोड़ा सा यहाँ पर बीच में देखते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हो हैव और हैव, डू नॉट हैव, ये कहाँ से इस्तेमाल होते हैं, किस तरीके से इस्तेमाल होते हैं, ये सारे के सारे चीज़ें आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप बिगिनर्स हैं, आपको कभी, आपने कभी ग्रामर नहीं पढ़ा है तो ये जो ग्रामर है आपके लिए बहुत ही परफेक्ट रहने वाला है। यहाँ पर आपकी जो बेस है ग्रामर की वो मजबूत हो जाएगी इस ग्रामर से। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही अच्छा है। हालांकि इसका जो लेटेस्ट एडिशन है वो जब आप लाओगे तो वहाँ पर आपको और भी चीज़ें और भी मज़ेदार चीज़ें देखने को मिलेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये ग्रामर आने में। तो अब इसको थोड़ा साइड करते हैं। अब ये जो ग्रामर है दूसरा, इसको आगे बढ़ाते हैं, ये वाला। अब ये जो ग्रामर है कुछ पार्ट्स में डिवाइडेड है। जैसे पार्ट वन यहाँ पर आप देख सकते हो, competitive Grammar इन्होंने इसका नाम दिया है। यहाँ पर आपको क्या-क्या सीखने को मिलेगा, सबसे पहले आर्टिकल्स आपको देखने को मिलेंगे, उसके बाद rules and sequence of tenses आपको देखने को मिलेंगे, नाउन्स है, प्रोनाउन्स है। यहाँ पर आपको बहुत सारे एडजेक्टिव एंड डिटर्मिनेंट्स आपको देखने के लिए बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने अंदर जो वो भी मैं आपको दिखाऊंगा इन्होंने किस तरीके से अंदर इन्होंने एक्सप्लेन किया है। बहुत ही कमाल का ग्रामर है। तो उसके बाद है एडवर्ब है, उसके बाद है वर्ब है, मॉडल्स इन्होंने दे रखे हैं, एक्सरसाइज भी दे रखे हैं, उसके बाद है रिपोर्टिंग स्पीच वगैरह आप खुद भी देख सकते हो। थोड़ा सा आगे चलते हैं, उसके बाद प्रपोर्शन भी दे रखे हैं उन्होंने, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्रपोर्शंस भी है, कंजक्शंस है, कंडीशनल्स हैं और भी बहुत सारे फॉर्मेटिंग वर्ड, स्पेलिंग वगैरह ये सब चीज़ें। उसके बाद पार्ट टू में इन्होंने क्या क्या दे रखा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पार्ट टू में इन्होंने साइनोनिम्स है, एंटोनिम्स है, वन वर्ड सबस्टिट्यूशन है, उसके बाद है phrase, relative pair of words, homo homophones हैं, आइडियम्स, फ्रेजेस वगैरह, ये सारे के सारे आप यहाँ पर देख सकते हो क्या क्या इन्होंने बहुत सारे दे रखे हैं। उसके बाद यहाँ से पार्ट थ्री भी इन्होंने दे रखा है जो कि specific exercise for competitive examinations के लिए इन्होंने दे रखे हैं। इसमें भी साइनोनिम एंटोनिम की एक्सरसाइज आपको देखने को मिलेगी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो है फोर्थ पार्ट भी इन्होंने दे रखा है, यहाँ पर रिपोर्टिंग राइटिंग जो होती है, रिपोर्ट राइटिंग, कंप्रेशंस वगैरह, वो सारा का सारा इन्होंने फोर्थ पार्ट में दे रखे हैं। टोटल मिला के चार पार्ट्स में इन्होंने डिवाइड किया है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो अब थोड़ा सा देखते हैं इन कंटेंट कैसे इन्होंने दिया है। सबसे पहले बेसिक ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज किस तरीके से इन्होंने प्रेजेंट किया, आप खुद भी देख सकते हो, यूनिट वन है। और उसके बाद थोड़ा सा आगे देखते हैं क्या क्या इन्होंने दे रखा है।
ये रहे दोस्तों, ये रहे उन्होंने आर्टिकल्स दे रखे हैं जो कि आपको बहुत ही हर एग्जाम में आते हैं, एक दो मार्क्स इन्होंने यहाँ, यहाँ पर उन्होंने यूज़ ऑफ ए, ए और एन किस तरीके से दिया है कि कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है, कहाँ कहाँ नहीं इस्तेमाल होता है, ये सारे के सारे चीज़ें वो बहुत ही अच्छी तरीके से दिया है। यानी कि आपको ये सारे के सारे चीज़ें अगर आप रट लेते हो, पढ़ लेते हो अच्छी तरीके से, तो आपको जो है competitive exams में डायरेक्टली यहाँ से आपको एम सी क्यू देखने को मिलता है। थोड़ा सा आगे चलते हैं, ये अभी आर्टिकल्स पे ही दिया है इन्होंने, ये आर्टिकल्स हैं यहाँ पर आप देख सकते हो। अब ये तो अब ऊपर आपने पढ़ा ये ए है, उसके बाद डेफिनेट आर्टिकल जो कि दा होता है किस तरीके से इन्होंने इस्तेमाल किया है, यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे कंडीशंस पे इन्होंने दिया है। यहाँ पर नंबर वन, उसके बाद नंबर टू, थ्री, फोर, बहुत सारे कंडीशंस पे हैं, कहाँ कहाँ दा इस्तेमाल होता है, कहाँ कहाँ जो है एक्सेप्शन है, वो सारे का सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद ज़ीरो आर्टिकल सिचुएशन है, ये भी उन्होंने दे रखा है कि कहाँ पर ज़ीरो आर्टिकल लगता है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये भी बहुत सारी कंडीशंस उन्होंने दे रखी है कहाँ कहाँ इस्तेमाल होते हैं। टोटल जो है इन्होंने जो है थर्टी टू जो कंडीशंस दे रखे हैं यहाँ पर ये इस्तेमाल होता है। तो उसके बाद कुछ एक्सरसाइज आपको देखने को मिलेगी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा एग्जाम में जो है आपको है, आप ऑलमोस्ट इसी तरीके की जो है आपको देखने को मिलते हैं। उसके बाद सपोर्टिंग द एरर्स यहाँ पर इन्होंने दे रखे हैं, जो कि पर्टिकुलरली आर्टिकल से ही रिलेटेड हैं। सपोर्टिंग द एरर्स आप देख सकते हो यहाँ पर one two three four five six seven, पता नहीं कितने दे रखे हैं, बहुत ज़्यादा दे रखे हैं सपोर्टिंग द एरर्स देख सकते हो। Total seventy five supporting the errors, ये भी आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। उसके बाद इनके आंसर्स भी देखने को मिलेंगे आगे जाके। उसके बाद है the rules and sequence of tenses, उसके बाद टेंसेस रिलेटेड थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन है यहाँ पर आप देख सकते हो। तो कुल मिला के जो है उसके बाद सपोर्टिंग एरर्स हैं, उसके बाद सेम जो है नाउन, आप इसी तरीके से उसके बाद नाउन आते हैं, किस तरीके से उन्होंने प्रेजेंट किया है। तो कुल मिला के बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने जो है ये दे रखा है। अब थोड़ा सा आगे चलते हैं, उसके बाद प्रोनाउन भी दे रखा है उन्होंने सेम तरीके से, कंडीशंस पे दे रखे हैं उन्होंने, बहुत सारे जो कंडीशंस होते हैं इंपॉर्टेंट जो होते हैं वो दे रखे हैं। तो टोटल जो है ग्रामर बहुत ही कमाल का है। थोड़ा सा आगे आपको मैं दिखाऊंगा कुछ चीज़ें। कंडीशनल यूनिट सेवनटीन है, आप देख लेना आराम से जूम करके। तो कुल मिला के दोस्तों ये जो ग्रामर है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं यहाँ पर अब जो है अपनी तरीके से सजेस्ट करूंगा, अगर आप competitive exams की प्रिपरेशन करते हो तो जब भी कोई बंदा competitive exams की प्रिपरेशन करता है, जाहिर सी बात है उसको जो है बेसिक ग्रामर आता है। तो अगर आपको बेसिक ग्रामर आता है तो आपको मैं सजेस्ट करूंगा ये वाली बुक अरिहंत वाले की तरफ से, क्योंकि अब आपको जब आपको बेसिक्स आता है, यूज़ करना आता है, तो आपको जो है एक एक्सरसाइज की ज़रूरत है, अब प्रैक्टिस की ज़रूरत है। वो जो प्रैक्टिस है आपको यहाँ से हो जाएगी अरिहंत वालों की तरफ ग्रामर से, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर आप ग्रामर सीखना चाहते हो, रियली आपके पास टाइम बहुत है, आप सीखना चाहते हो, तो ये वाला Raymond Murphy वालों की तरफ से ग्रामर आता है, तो आपको सीखने में बहुत ज़्यादा जो है मदद करेगा।
अब आप पे दोस्तों डिपेंड है कि आप जो है किस के लिए जो है किस पर्पज़ के लिए ला रहे हो। अगर आप competitive exams के लिए ला रहे हो तो ये वाला है, अगर आप जनरली सीखना चाहते हो तो Raymond Murphy वालों की तरह है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching dear friends.